इसको के इकवल हाता है तो अगर हम देखें कि 1 प्लस 10 स्कूरे ए यह तो एक तरह सा इडेंटिटी वाली फॉर्म है like हमें पता है one plus ten square a जो है वो equal होता है sec square a के and इसी के साथ साथ अगर दूसरा देखें तो वो हमें पता है कि one plus cot square a जो है वो equal होता है cosec square a के ये दो चीज़े हमें पता है तो इसी form में लिख लेते हैं इसे तो हमारी पास आ जाएगा sec square a divided by cosec square a next चीज़ next अगर हम देखें तो एक बार हम वो hexagon यहां पर form कर लेते हैं ताकि हमें ज्यादा calculation ना करनी पड़े तो अगर हम इस hexagon में देखें तो यह हमने रखा था 10 यह हमने रखा था sign फिर यह था हमारा cos cos का opposite sec, sec के बाद sign का opposite cosec and इसके बाद 10 का opposite यहां पर cot अब हम देखें तो यह sec upon cosec आ रहा है, sec upon cosec और we can say इसे अगर हम माने that is 2 तो यह हो जाएगा हमारा 3 यहनि कि हम इस direction में चल रहे हैं इस direction में चल रहे हैं तो यह हो जाएगा हमारा 1 और हमने सीखा था कि 1 होता है equal 2 upon 3 के so एक तरह से sec square a upon cosec square a equal हुए है यहाँ पर 10 square a के, so आप hexagon का बहुत जगह पर use कर सकते हैं तो directly आप यहाँ पर बता देंगे कि sec square a जो होगा sec square a divided by cosec square a यह 10 square a के equal आएगा option में भी हमें given है, like यह वाला option हमारे पास है यहाँ पर तो इसके according यह इसके equal हमारा आ जाएगा कर दो पर अएगा है झाल झाल